नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Chandan Poddar और बात करेंगे 30 July 2021 की top business news की। सबसे पहली गुड न्यूज़ आई यूएसए से। यूएसए जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, वो प्री कोविड लेवल्स जैसे ऑपरेट करना उसने शुरू कर दिया है। जून क्वार्टर के अंदर वहाँ पे 1.6 परसेंट की ग्रोथ जो है रजिस्टर की गई और इस साल ये एक्सपेक्टेड है इकोनॉमिस्ट के द्वारा कि वहाँ पर 7 परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल सकता है और अगर ऐसा रहता है तो 1984 के बाद फर्स्ट टाइम ऐसा होगा कि यूएसए के अंदर इतनी ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिलेगी। ऐसा क्या कारण है कि यूएसए जो है प्री कोविड लेवल्स पे आ गया और वहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रही है? अगर हम इसको समझने की कोशिश करें, देखिए हुआ क्या, लास्ट ईयर जब कोविड हुआ तो वहाँ पर क्योंकि आईटी बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेड हो चुकी है, वर्क फ्रॉम होम का कल्चर बहुत ज़्यादा हो गया और लोगों ने इनकम तो जनरेट करी, लेकिन उसके बाद जो है वो सेविंग्स पे ज़्यादा फोकस करने लग गए, खर्चा जो है लोगों ने कम करना शुरू कर दिया। लोगों का पैटर्न ही वर्ल्ड वाइड ये बन गया कि इनकम आ रही है तो बचा के रखो, क्योंकि कल दिन ये नहीं पता मेडिकल बिल कितना आ जाए, कल दिन जॉब रहे ना रहे। अब हुआ क्या, यूएस की गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा जो है मैसिव स्केल पे एक्सपेंडिचर किए, वैक्सीनेशन पे बहुत ज़्यादा खर्चा किया, वैक्सीनेशन ड्राइव को बहुत आगे बढ़ाया, तो ये फियर जो है लोगों के मन में ख़त्म हुआ और इनकम का जो एक ग्रेटर पोर्शन वो सेविंग्स कर रहे थे और बहुत लीस्ट पोर्शन कंज्यूम कर रहे थे, वो ट्रेंड जो है चेंज होता हुआ दिखा। मतलब लोगों ने कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जो है अपना बढ़ाना शुरू कर दिया। अब जब लोग अपना कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ाएंगे तो ऑब्वियसली जो है देश के अंदर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ावा मिलेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगी और पूरी की पूरी इकोनॉमी की साइकिल जो है वो track पर आनी शुरू हो जाती है। तो ये सबसे बड़ा कारण जो है माना जा रहा है। और सेकंड इसे ट्रैवल रिलेटेड इश्यूज जो है वैक्सीनेशन के बाद बहुत ज़्यादा रिजॉल्व हुए, जिससे ऑफिसेज खोलने में, प्रोडक्शन प्लांट्स खोलने में जो है दिक्कतें नहीं है। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि अगर कोविड इन्फेक्शन दोबारा से हो जाता है, बढ़ना शुरू हो जाता है, रिसर्जेंस उसमें होती है, हायर इन्फ्लेशन अगर इसी तरीके से रहता है और सप्लाई चेन की डिस्टर्बेंस खासकर जो चिप्स को लेकर है, जिसकी वजह से आईटी प्रोडक्ट्स की प्रोडक्शन जो है बहुत ज़्यादा इफेक्टेड अगर रहती है, तो कहीं ना कहीं यूएसए के अंदर ये सेवन परसेंट का जो टारगेट है वो अचीव ना हो पाए और थोड़ा सा स्लो डाउन देखने को मिल सकता है। इसके बाद क्योंकि इस तरह का ग्रोथ आया तो माना जा रहा था कि फेडरल रिजर्व जो है कहीं ना कहीं अपने इंटरेस्ट रेट्स के अंदर बदलाव करेगा, लेकिन फेडरल रिजर्व ने साफ बोल दिया कि अभी वो इंटरेस्ट रेट्स में कोई भी बदलाव नहीं करेगा। फेडरल रिजर्व आप एक तरह से समझिए कि यूएसए का आरबीआई है और अगर वो इंटरेस्ट रेट चेंज करता है तो उसे इक्विटी मार्केट पे बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि ऐसे इन्वेस्टर जो कि सेफ रिटर्न चाहते हैं वो क्या करते हैं, जो फेडरल रिजर्व द्वारा बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं वहां इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं rather than the equity market. तो एक सेफ न्यूज़ अभी इक्विटी मार्केट के लिए ये भी है कि फेडरल रिजर्व ने साफ मना कर दिया है कि वो इंटरेस्ट रेट किसी भी तरीके से चेंज करने में इंटरेस्टेड नहीं है। नेक्स्ट न्यूज़ आई Tata sons से। Tata sons जो कि देश का एक बहुत बड़ा जाना माना ग्रुप है, उसने Tejas network के अंदर 43.3% शेयर 1850 करोड़ रुपए की डील में जो है परचेज कर ली। देख हम देख रहे हैं इधर में tata group जो है एक्विजिशंस पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है। अभी रिसेंटली उसने बिग बास्केट को टेक ओवर किया, उसके बाद ये Tejas network. अब Tejas network क्यों किया, अगर मैं उसको आपको एक सिंपल रीजन देना चाहूँ तो देखिए देश में 5G के ट्रायल चल रहे हैं और Tejas network जो है 5G से रिलेटेड इक्विपमेंट्स बनाता है और tata group का अपना भी एक प्रोडक्ट है टेलीकम्युनिकेशन के नाम से, जिसके अंदर पैनाटॉन जो है बेसिकली Tata sons की ही एक कंपनी है पैनाटॉन, जो कि इन्वेस्टमेंट आर्म है। इन्वेस्टमेंट आर्म मतलब एक ऐसी कंपनी जो बनाई जाती है जस्ट इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए। तो पैनाटॉन ने जो है टाटा कम्युनिकेशन में इन्वेस्टमेंट कर रखा है। तो इसी ग्रुप ने जो है Tejas network को जो है टेक ओवर किया है 1850 करोड़ में 43.3% स्टेक वहां पे खरीदे। जो सीईओ और एमडी हैं Tejas network के संजय नायक, उनका कहना है कि इससे कंपनी को बहुत ज़्यादा बूस्टअप मिलेगा और 5G sector के अंदर जो है कंपनी आने वाले समय में बहुत अच्छा काम कर पाएगी। जैसे ये न्यूज़ आई Tejas network का शेयर ऑब्वियसली भागना था और वही देखने को हमें यहाँ पर मिला। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ आई स्टील को लेके। स्टील की जो डिमांड है डोमेस्टिक मार्केट के अंदर डे बाय डे बढ़ती जा रही है और इस समय ऑल टाइम हाई पर जो है स्टील ऑपरेट कर रहा है। प्रोडक्शन जो है प्री कोविड लेवल्स पे आ चुकी है। इवन क्वार्टर वन के अंदर जहां पर सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के अंदर कहीं ना कहीं स्लो डाउन देखा गया, जो स्टील की प्रोडक्शन थी वो अपने प्री कोविड लेवल्स को मेंटेन कर पाई। एक बहुत बड़ा सिग्नल है कि स्टील के अंदर तेजी जो है अभी थमने का नाम नहीं ले रही है। इसके ऊपर मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि स्टील एक ऐसा अलॉय है जो कि वर्ल्ड वाइड अब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से इसकी जो डिमांड है डे बाई डे बहुत ज़्यादा हाई होती जा रही है। इवन Tata Steel जो कि tata group की थर्ड रैंक कंपनी थी, वो अब tata group में सेकंड रैंक कंपनी हो गई है। मतलब tata group के अंदर नंबर ऑफ कंपनीज हैं जिसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है टीसीएस का, जिसके बारे में सब जानते हैं। अभी तक नंबर टू कंपनी हुआ करती थी टाइटन, लेकिन अब टाइटन खिसक के नंबर तीन पे हो गई है और Tata Steel ने नंबर टू की पोजीशन ले ली है। tata group की टोटल वर्थ जितनी है उसके अंदर अब Tata Steel का जो वैल्यूएशन है वो 9.2% है, जो कि किसी ज़माने में मात्र 5% हुआ करता था। अब किसी ज़माने में क्या पिछले साल की अगर आप बात करें तो ये 5% था, उससे पहले अगर बात करें 3.5% था, जो कि अब बढ़ के 9.2% हो गया और tata group में अब ये कंपनी जो है नंबर टू की पोजीशन ले चुकी है। इसके बाद थर्ड न्यूज़ आई अमेज़न प्राइम से। मैं आपको बता रहा था कि कहीं ना कहीं जो अमेजॉन फ्लिपकार्ट अभी गांव के एरियाज में जो है आगे बढ़ना शुरू करेंगे और ये देखने को मिला। अभी 26 और 27 को प्राइम डे सेल्स लगी, जिसके अंदर अमेजॉन ने ये बोला कि हमारे हिंदुस्तान के 96% पिन कोड्स से जो है परचेजेस की गई और वहां पर डिलीवरी की जाएगी। एक लाख छब्बीस हज़ार स्मॉल सेलर्स ने जो है पार्टिसिपेट किया इस टू डे इवेंट में और उनका जो एक पेमेंट गेटवे है अमेजोन पे के नाम से, वहाँ से पे जो पेमेंट्स करने का लोगों का एक्सपीरियंस है वो तीन गुना बढ़ा, मतलब तीन गुना लोगों ने ऑन एन एवरेज वहाँ पर ज़्यादा पेमेंट करी। तो कहीं ना कहीं अमेजोन पे आने वाले समय में गूगल पे, पेटीएम के लिए भी खतरा बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि अमेजोन प्लेटफॉर्म होने की वजह से अमेजोन पे की जो एक्सेप्टेंस है लोगों के बीच में ज़्यादा बढ़ती जा रही है। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ आई TVS Motors है। TVS Motors ने अपना नेट लॉस रिपोर्ट किया 15 करोड़ रुपए का, जो कि पिछले साल 183 करोड़ रुपीस का था। देखिए इसका एक अभी नया स्कूटर लॉन्च हुआ है, आई क्यूब इलेक्ट्रिक स्कूटर है, काफ़ी मार्केट के अंदर उसकी डिमांड देखने को मिल रही है। अभी से ही उसकी दो महीने की वेटिंग चल रही है।
और अगर वो मार्केट खींच जाता है तो ये टीवीएस के लिए बहुत अच्छा रहेगा। रीज़न क्या है, जो हीरो है वो इस साल अपना फर्स्ट इलेक्ट्रिक बाइक ले आना चाहता है, लेकिन प्रॉब्लम उसके साथ ये आ रही है कि जो हीरो इलेक्ट्रिक है, जब ब्रांड नेम का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था तो वहाँ पर हीरो इलेक्ट्रिक जो है उनके कज़न भाई के पास चला गया था और साफ उन्होंने मना कर दिया कि हीरो जो है इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट के लिए Hero electric brand name use नहीं कर पाएगा, जिससे हीरो को जो है एक झटका लग सकता है। सेकंड, हीरो भी मार्केट में लॉन्च करेगा, टीवीएस ऑलरेडी लॉन्च कर चुका है, जिसके रिव्यूज़ भी बड़े अच्छे आ रहे हैं, जिसकी वजह से मेरे को ऐसा लगता है कि TVS Motors को आने वाले समय एक अच्छा एज मिल सकता है। और आप देखेंगे कि ये शेयर जो आज के टाइम पे लगभग छः सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, अगर सब कुछ सही रहता है, आप अपने एनालिसिस भी करते हैं तो 2025 एंड तक, मतलब दो इकतीस मार्च 2025 तक ये आपको दो हज़ार रुपये का जो है मुनाफा पर ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। मतलब आपकी इन्वेस्टमेंट को लगभग तीन से साढ़े तीन गुना जो है ये कर सकता है। तो ये थी आज की top business news. कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ये पीपीटी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। जय श्री श्याम।